dadi nani के हैरान कर देने वाले gharelu tips. नंबर एक, पानी में फिटकरी मिलाकर फर्श पोंछने से मक्खियां नहीं आती। नंबर दो, यदि कॉफ़ी कड़वी हो गई हो तो एक चुटकी नमक डालें, कड़वाहट कम होगी। नंबर तीन, रसोई के शेल्फ पर ताज़ा नीम के पत्ते रखने से कीड़े नहीं आते। नंबर चार, दूध में एक चुटकी खाने का सोडा मिलाने से दूध खराब नहीं होता है। नंबर पाँच, चावल भिगोते समय यदि थोड़ा नमक डाल दें तो चावल सफ़ेद बनेंगे। नंबर छः, अगर जामन ना होने पर दही नहीं जमा पा रहे हैं तो गुनगुने दूध में हरी मिर्च डालकर रख दें, इससे दही जम जाएगी। नंबर सात, तंदूरी रोटी के आटे में दही मिलाने से चपाती सॉफ्ट और कुरकुरी बनती है। नंबर आठ, इडली या डोसे का घोल अगर खट्टा हो जाए तो उसमें नारियल का दूध मिला दें। नंबर नौ, उबले हुए आलू का पानी रेशम के कपड़े साफ करने के लिए बेस्ट डिटर्जेंट है। नंबर दस, अगर आप च्युइंगम खाते वक्त प्याज काटेंगे तो आंखों में पानी नहीं आएगा। नंबर ग्यारह, मटर पनीर की सब्जी बनाते वक्त उसमें एक कप दूध डालने से सब्जी स्वादिष्ट बनेगी। नंबर बारह, लोहे की चीज या चाकू पर जंग लग गया हो तो प्याज काटकर रगड़ दीजिए, जंग निकल जाएगा। नंबर तेरह, किचन के फर्श पर चींटियां लग जाएं तो थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल दें, चींटियां भाग जाएंगी। नंबर चौदह, बासी सब्जियों को फिर से ताज़ा करने के लिए ठंडे पानी में नींबू निचोड़कर उसमें सब्जियों को भिगो दें। नंबर पंद्रह, लहसुन को हल्का सा गर्म करने से छिलका जल्दी उतर जाता है। ऐसी ही और जानकारी के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।